राम राम भाई लोगों, मैं थारा भाई जीतू। और भाई लोगों आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि अगर आप अपना podcast चैनल चालू करना चाहते हो तो उसके लिए क्या-क्या चीज़ चाहिएगी, उनको कैसे काम में लेना है, कैसे एडिट करना है और कैसे कंप्लीट podcast बनाना है, उस पर पूरी ये मास्टर क्लास मैंने एक आज बनाने की ठानी है और आज ये मैंने बना दी है। तो भाई podcast स्टार्ट करना चाहते हो, इस वीडियो के अलावा कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है और हम स्टार्ट कर रहे हैं अभी। और मैं समझाऊंगा एक एक चीज़ को एकदम detail में ताकि सब कुछ दिमाग में घुस जाए। और podcast चैनल चालू करना चाहते हो बिना किसी टेंशन के आराम से अपना podcast चैनल स्टार्ट कर सको। तो आ जाओ अपनी स्क्रीन पे, हम आ जाते हैं। और भाई स्क्रीन पे देखो, मैं कुछ एक चीज़ें बताऊंगा क्योंकि बहुत ही detail में बताने वाली एक चीज़ है कि podcast में क्या क्या चाहिए होगा, क्या क्या कंपोनेंट होते हैं podcast के और वो कंपोनेंट कहाँ से लाएंगे, कैसे उनको सेटअप करेंगे और कैसे हम अपना podcast को एडिट करके एक फाइनल और एकदम finished product professional podcast YouTube पे डालेंगे। तो देखो podcast के जो जो कंसेप्ट होते हैं, जो कंपोनेंट होते हैं, वो होते हैं भाई तीन भागों में उनको बांटेंगे। पहला जो कंपोनेंट होता है podcast का वो होता है ऑडियो। ऑडियो बहुत ही जरूरत जरूरी चीज़ है भाई podcast में, क्योंकि podcast मेनली ऑडियो फॉर्मेट ही होता है, ऑडियो फॉर्मेट में ही podcast किए जाते हैं। वीडियो तो क्योंकि आजकल यूट्यूब इतना चल गया तो इसलिए वीडियो podcast डालने लग गए लोग, लेकिन ऑडियो मेन होता है podcast में। उसके बाद में दूसरी जो चीज़ होती है वो होती है वीडियो, यानी ऑडियो रिकॉर्ड करोगे, वीडियो क्योंकि यूट्यूब पर डालते हैं अधिकतर लोग, तो वीडियो रिकॉर्ड करोगे तो वीडियो भी बनानी पड़ेगी। और तीसरी जो मेन मेन चीज़ होगी वो होगी एडिटिंग, कि भाई ऑडियो भी रिकॉर्ड कर ली, वीडियो भी रिकॉर्ड कर ली, फिर उसको एडिट कहाँ करेंगे, एडिट कहाँ पे होगा, कैसे होगा, सॉफ्टवेयर कौन सा चाहिए होगा, ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए होगा, वो सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। तो एक एक चीज़ को हम पूरा detail में देखेंगे। ऑडियो से स्टार्ट करेंगे, फिर वीडियो पे आएंगे, फिर एडिटिंग पे आएंगे और फिर ये तीनों चीज़ समझ जाओगे तब तुम्हारा podcast एक नंबर का बन जाएगा। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। और चौथी चीज़ एक और है, वो है अरेंजमेंट। किसका अरेंजमेंट? लोगों का अरेंजमेंट, कहाँ पे बैठाएंगे, कैसे बैठाएंगे, वो वीडियो में मैं ले लूंगा, क्योंकि वीडियो शूट करेंगे तो उस टाइम पे लोगों को बैठाने का अरेंजमेंट भी देखना होगा कि वन कैमरा शूटिंग करने वाले हैं, टू कैमरा शूटिंग करने वाले हैं, थ्री कैमरा शूटिंग करने वाले हैं, उस तरीके से हम सारी चीज़ देखेंगे detail में। तो ऑडियो से पहले हम स्टार्ट करते हैं कि podcast में भाई ऑडियो का हम कैसे हिसाब किताब बैठाएंगे। तो देखो ऑडियो जो है podcast में तुमने देखा होगा अधिकतर लोग इस तरीके के Microphone काम में लेते हैं podcast में, डायनामिक Microphone, इसका मैंने रिव्यू किया था। तो इस तरीके के Microphone अगर काम में लोगे तो ये Microphone यूएसबी का Microphone है, ठीक है, यूएसबी का Microphone है और एक एक्सएलआर का Microphone और आता है। ऑडियो सबसे बढ़िया होनी चाहिए भाई podcast में, वीडियो थोड़ी बहुत इधर उधर होगी चल जाएगा, लेकिन ऑडियो बेकार होगी बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो ऑडियो के लिए अगर खर्चा कर सकते हो, बजट बढ़िया है, तब तो भाई एक्सएलआर Microphone दो लेके आओ, ये एक्सएलआर में भी काम करता है, ठीक है। एक्सएलआर वाला Microphone लाओ दो, दो लोग बैठेंगे podcast में, एक आदमी के पास माइक रहेगा, दूसरा दूसरे के पास रहेगा, और दोनों को कनेक्ट करो ऑडियो Interface से। एक्सएलआर माइक के साथ में ऑडियो Interface और चाहिए होगा, ऑडियो Interface. ये ऑडियो Interface क्या होता है, मैं लिंक जो है ना नीचे दे दूंगा सारी चीज़ों के, जो भी चीज़ मैं बता रहा हूँ उनके सबके मैं लिंक दे दूंगा। तो एक्सएलआर Microphone तार से भाई ऑडियो Interface से कनेक्ट होता है, ठीक है। फिर ऑडियो Interface USB USB से तुम्हारे कंप्यूटर से कनेक्ट होगा, ठीक है, तो इस तरीके से जो ये सारा सिस्टम बनेगा ऑडियो रिकॉर्डिंग का पूरा, जो कि रिकॉर्ड करेगा तुम्हारे podcast को। Microphone जो होंगे एक्सएलआर के वो दो होंगे, एक तो लगा इधर Microphone ये लग गया जो तुम्हारा गेस्ट बैठा है उसके पास में, और एक Microphone लग जाएगा तुम्हारे पास में, और इस तरीके से फिर बीच में टेबल रहेगी, तुम बात करोगे, रिकॉर्ड करोगे। क्योंकि Microphone, दो Microphone रखोगे तो एकदम पास में आएगा गेस्ट के, है ना, पास में Microphone रहता है मुँह के तो आवाज़ बहुत अच्छी आती है, दूर रहेगा थोड़ा सा मुश्किल है आवाज़ अच्छी रिकॉर्ड करना, लेकिन पास में रहता है तो चाहे कमरा कितना ही गूंज रहा हो, कुछ भी हो रहा हो, कोई दिक्कत नहीं होती, आराम से रिकॉर्ड कर सकते हो। तो ये तो एक्सएलआर Microphone का हिसाब हुआ भाई कि एक्सएलआर Microphone अगर लेना चाहते हो, जरूरी नहीं तुम महंगा ही लो, एक्सएलआर Microphone तीन चार हज़ार रुपये के आसपास आ जाते हैं अच्छी कंपनियों के, तो वो ले लो, चल जाएगा काम। Podcast में कोई भी ज़्यादा भारी माइक खरीदने की जरूरत कोई भी नहीं है भाई, लोग खरीदते हैं क्योंकि उनके पास पैसा उनको दिखाना होता है। दूसरा माइक आता है यूएसबी। अब यूएसबी माइक में देखो क्या होता है, एक्सएलआर में क्योंकि एक्सएलआर को सीधा कंप्यूटर से कनेक्ट नहीं कर सकते, इसलिए बीच में एक ऑडियो Interface की जरूरत पड़ती है। तो एक तो माइक का खर्चा होता है, एक ऑडियो Interface का खर्चा होता है, फिर भी कंप्यूटर में कनेक्ट होता है। लेकिन यूएसबी माइक जो होता है वो सीधा कंप्यूटर में कनेक्ट हो जाता है। देखो यूएसबी माइक की बात करते हैं हम, यूएसबी जो माइक होगा मेरे भाइयों वो सीधा कंप्यूटर में कनेक्ट होगा, direct connection, direct connection USB mic का कंप्यूटर में जो है हो जाएगा। और उसके बाद में क्या करना है, यूएसबी माइक कनेक्ट करोगे तो यूएसबी माइक भी दो टाइप के आते हैं भाई। एक तो माइक आता है जो कि इस तरीके से फ्रंट फेसिंग आएगा कि उसमें आदमी जो सामने से बोलेगा उसी को वो रिकॉर्ड करेगा। और एक दूसरा माइक और आता है आठ हज़ार रुपये का, ए के जी का आता है, ए के जी लायरा। उस माइक की खास बात क्या होती है, वो ऐसे खड़ा हुआ माइक आएगा, उसके चारों तरफ से आवाज़ रिकॉर्ड होती है, चारों तरफ से। जो मैं जब जिस भी चीज़ की बात कर रहा हूँ वो चीज़ें मैं दिखा भी रहा हूँ तो वो दिख रही होगी तुमको। तो वो चारों तरफ से आवाज़ रिकॉर्ड करता है, तो बीच में उसको रख दोगे तो इधर कोई बैठा है उस माइक के और इधर कोई बैठा है, तो दोनों लोग बोलेंगे तो आवाज़ रिकॉर्ड होगी। लेकिन उसमें एक ज़रूरी चीज़ होगी ये कि कमरे में गूंज ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो माइक बीच में रखा जाएगा, यानी कि थोड़ा डिस्टेंस रहेगा आदमी से। क्योंकि ये माइक जो है अलग अलग माइक लगे हुए हैं दो आदमियों के, खुद का एक माइक अलग से लगाओ, दूसरे के पास दूसरे का अलग से लगाओ, तो उसको पास में कर सकते हैं। लेकिन अगर एक ही सिंगल माइक लगाओ तो वो दूर रखा रहेगा, तो गूंज जो है आवाज़ में गूंज रिकॉर्ड होगी, और गूंज रिकॉर्ड नहीं उसके लिए तुम्हारा कमरा आराम से बढ़िया तरीके से बिना गूंज वाला कमरा होना चाहिए, सामान वामान उसमें इतना होना चाहिए, कंबल वंबल टंगी होनी चाहिए ताकि गूंज रिकॉर्ड ना हो। तो वो एक माइक अगर काम में लेना है तो कमरा अच्छा होना चाहिए, नहीं तो दो माइक लेके आओ, अलग अलग दो, ठीक है। तो ये तो हो गई रिकॉर्डिंग की बात। अब भाई रिकॉर्डिंग करेंगे कैसे? ऑडियो Interface लेके आ गए, चलो लेके आ गए मान लेते हैं, या फिर दो यूएसबी माइक लेके आ गए, माइकों को हमने लगा दिया। रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे? रिकॉर्डिंग करने के लिए सॉफ्टवेयर पहला फ्री है Audacity, इसको यूज़ कर सकते हो। Audacity फ्री सॉफ्टवेयर है। मेरी अभी जो ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है ये भी Audacity में हो रही है, और मैं देखता हूँ मेरी ऑडियो कितनी तक अच्छी चल रही है, नहीं चल रही है, बिल्कुल चल रही है, बढ़िया तरीके से रिकॉर्ड हो रही है। तो Audacity में ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, फ्री है, डाउनलोड कर लेना। Audacity सर्च करो गूगल पे मिल जाएगा, डाउनलोड करो फ्री में। दूसरा ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो Obs Studio में भी। Obs Studio screen recording का सॉफ्टवेयर आता है, इसको भी काम में ले सकते हो और इससे भी डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड के लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सारे जो मैं आइटम बता रहा हूँ उनके लिंक और डाउनलोड के लिंक मैं सारे नीचे प्रोवाइड करा दूंगा, ताकि तुम्हारे को दिमाग कुछ लगाना नहीं पड़े। तो इनमें अपना जो है साउंड रिकॉर्ड कर लोगे, ऑडियो रिकॉर्ड कर लोगे। अब बात करते हैं भाई, ऑडियो रिकॉर्ड हो गई अच्छी खासी, लेकिन ऑडियो रिकॉर्ड का मजा नहीं आएगा ना जब तक वीडियो रिकॉर्ड नहीं होगी। तो वीडियो कैसे रिकॉर्ड करेंगे? अब वीडियो में देखो थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, ऐसे नहीं है कि हर कोई कैमरा रख दिया हो गया। मैं तुमको समझाता हूँ थोड़ा चित्र बना के। देखो podcast में क्या होता है, एक आदमी तो यहाँ बैठता है, ये है और ये बैठा है, ठीक है, ये बैठा है इस टेबल पे, ये टेबल है, इस पे बैठा है, और दूसरा आदमी यहाँ बैठेगा, ये टेबल पे बैठा है, बीच में टेबल पड़ी रहेगी। और भाई अब तुम्हारे को कैमरा इस तरीके से लगाना है। देखो जो टिपिकल podcast होते हैं ना, जो तुमने देखे होंगे Renveer Allahbadia के, वो देखे होंगे, उनमें तीन कैमरे लगे हुए रहते हैं, तीन। एक कैमरा लगा था जैसे ये आदमी है, है ना, ये वाला आदमी है, तो एक कैमरा इसके तिरछा यहाँ पे लगा रहेगा, यहाँ पे, और इसकी तरफ फेस कर रखेंगे उस कैमरे को जो कि इसका मुंह लेगा। दूसरा कैमरा इधर लगा रहेगा जो इसकी तरफ फेस करके रखेंगे, जो इसका मुंह लेगा, और तीसरा कैमरा बीच में लगा रहेगा जो दोनों को लेगा इस, इस एंगल से। यानी एक तो एंगल ये वाला आएगा जिसमें इस आदमी का मुंह दिखेगा इस एंगल से, इस एंगल से, ठीक है। दूसरे आदमी का मुंह इस एंगल से दिखेगा और बीच में एक कैमरा और लगा रहेगा, वो बीच में से लेगा दोनों को एक साथ में। ये दो, दो कैमरे हैं, ये जूम करे हुए रहेंगे थोड़े, वो सिर्फ आधी आधी इस आदमी को लेगा, ये वाला कैमरा सिर्फ इसको लेगा, लेकिन ये बीच वाला जो कैमरा रहेगा ये दोनों को लेगा। और बीच बीच में वो काटते हैं सीन को कि कभी इस कैमरे का सीन दिखा दिया, कभी इसका दिखा दिया, कभी इसका दिखा दिया। तो ये कैसे होगा, तीनों कैमरों को एक साथ चालू करेंगे हम podcast के टाइम पे। और उसके बाद में एडिटिंग जब करेंगे, एडिटिंग का सॉफ्टवेयर मैं बताऊंगा, फ्री का सॉफ्टवेयर है, बहुत जबरदस्त सॉफ्टवेयर है, उससे मस्त एडिटिंग होगी। तो उनमें तीनों कैमरों की वीडियो को हम लेके जाएंगे और उसके बाद में हम उनको वहाँ पे एडिट करेंगे। तो भाई अगर मान लो आप बोलोगे बजट नहीं है साहब, तीन कैमरे लाने का बिल्कुल बजट नहीं है, तो क्या करें, एक से भी कर सकते हो, है ना। एक कैमरा लगाओगे तो मान लो ये दो आदमी बैठे हैं, ये एक आदमी बैठा है और ये दूसरा आदमी बैठा है, तो बीच में कैमरा लगाओ यहाँ पे, ठीक है, और उनको बिठाओ इस तरीके से मत बिठाओ जैसे टिपिकल podcast में लोग यूं बैठते हैं, आमने सामने बैठते हैं, एक कैमरा वहां लगा हुआ है जो इस आदमी को ले रहा है, एक कैमरा उधर लगा हुआ है जो उस आदमी को ले रहा है। अगर तुम्हारे पास कैमरा सिर्फ एक है तो आदमी को थोड़ा यूं बिठाओ सामने, और कैमरा लगाओ सामने, यहाँ पे, यहाँ पे ये कैमरा लग गया। और कैमरा फोर के में रिकॉर्ड करना चाहिए, फोर के में, फोर के रिकॉर्डिंग करोगे। उसके बाद दोनों लोग आ रहे हैं। अब फोर के रिकॉर्डिंग में क्या होता है, रेजोल्यूशन थोड़ा ज़्यादा होता है। हम रेंडर करेंगे एक हज़ार अस्सी में, टेन एट्टी पी में रेंडर करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे फोर के में, तो हमारे पास रेजोल्यूशन ज़्यादा रहेगा। तो एडिटिंग के टाइम पे हम क्रॉप करके जूम कर सकते हैं बाद में। कैमरा वही रहेगा, जूम करेंगे क्रॉप से तो वो जूम हो जाएगा, अदरवाइज दोनों साथ में दिखेंगे, फिर एक को जूम करके दिखाएंगे। एडिटिंग में ये काम हो सकता है जब फोर के में रिकॉर्ड करें तो। लेकिन अगर तीन कैमरे हैं तुम्हारे पास में तो एक लगाओ यहाँ पे जो इसका लेगा, एक लगाओ यहाँ पे जो इसका लेगा, और बाकी बीच में एक यहाँ पे। अब भाई कैमरे नहीं है, मोबाइल फ़ोन है तो क्या करेंगे, मोबाइल फ़ोन है तो सब मोबाइल फ़ोनों में फोर के रिकॉर्डिंग आती है, फोर के में सारे मोबाइलों से रिकॉर्ड करेंगे। तीन मोबाइल है तुम्हारे पास में, दोस्त के ले लेना नहीं है तो एक यहाँ लगाएंगे, एक यहाँ लगाएंगे, एक बीच में लगाएंगे, सबसे फोर के में रिकॉर्ड करेंगे। और फिर एडिटिंग में जो है थोड़ा सा हम इसका जब इसका मुंह दिखाएंगे अकेले का तो इसको क्रॉप कर देंगे। फोर के को टेन एटी पी में जब रेंडर करेंगे तो क्रॉप कर देंगे, हमारे पास रेजोल्यूशन बचेगा। क्रॉप करना बड़ा आसान है, किसी भी सॉफ्टवेयर में सीख सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं। नहीं पता हो तो मेरे को बता देना, मैं सिखा दूंगा। और इधर से इसका लेंगे, इसको क्रॉप कर देंगे, ये वाला जो है इसको क्रॉप नहीं करेंगे, इसमें दोनों दिखेंगे, दोनों आदमी एक साथ बैठे हुए दिखेंगे। तीन वीडियो एक साथ रिकॉर्ड होगी, समझ रहे हो, तीन वीडियो एक साथ रिकॉर्ड होगी। तो ये तो हो गया वीडियो काम कि भाई कैमरा है तो कैमरा ले लो, नहीं है तो फिर मोबाइल से करो। कैमरा है तो उसमें फायदा ये हो जाता है कि ये जो दो कैमरे हम यहाँ पे लगा के रखेंगे, कैमरे में जूम आता है तो हम उसको जूम कर सकते हैं और उससे फिर उनकी वीडियो ले सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरीके से तीन कैमरे सेटअप होते हैं, समझे हो मेरी बात को। एक कैमरा यूं रहता है, ऐसे मुँह करके रहता है, एक कैमरा ऐसे मुंह करके रहता है, इधर मुंह है इनका, है ना, इधर मुंह है इसका, इधर मुंह है, और एक कैमरा बीच में रहता है। तो जो इधर वाले मुंह वाला कैमरा है वो यहाँ पे जो आदमी बैठा है उसकी लेता रहेगा वीडियो जूम करके, आधी उसकी लेगा, सिर्फ सिर्फ वही दिखेगा। ये वाला कैमरा है जो इधर बैठेगा उसकी लेगा। ये दोनों आमने सामने बैठे हैं, यहाँ पे माइक लगे हुए हैं, ये माइक में बोल रहे हैं, और ये बीच वाला कैमरा दोनों की वीडियो लेगा, ठीक है, इस तरीके से होगा। अभी तीसरा सेटिंग अरेंजमेंट मैंने वीडियो के साथ बता दिया। तीसरी जो हमारी चीज़ थी वो क्या थी, मैं देखता हूँ। तीसरी जो मैंने चीज़ बताई थी एडिटिंग। एडिटिंग की बात करते हैं अब। एडिटिंग में भाई देखो, एडिटिंग में सॉफ्टवेयर चाहिए हमको फ्री का, क्योंकि स्टार्ट कर रहे हो तो पैसे वाले सॉफ्टवेयर तो प्रीमियर प्रो ये वो मत लेना। एक आता है DaVichi Resolve नाम का सॉफ्टवेयर, फ्री सॉफ्टवेयर, ये एकदम फ्री है। इसमें भाई सबसे बढ़िया बात यह है कि ऑडियो एडिटिंग भी इसमें हो सकती है, क्योंकि ऑडियो रिकॉर्ड करने के बाद ऑडियो को एडिट और करना पड़ेगा ताकि वो प्रोफेशनल साउंड आए। Microphone कभी भी प्रोफेशनल साउंड नहीं देते, वो एडिटिंग में आता है। किसी भी Microphone को लेकर आ जाओ, उसमें इतना अच्छा साउंड नहीं आएगा, एडिटिंग करोगे वो साउंड और अच्छा हो जाएगा। और तुम्हारे भाई से अच्छा एडिटिंग कोई नहीं बता सकता। तुम्हारे भाई का सिर्फ और सिर्फ एक ऑडियो एडिटिंग का चैनल है जीतू बीट्स, उसमें तुम्हारे भाई के पचास हज़ार सब्सक्राइबर है, वो इसीलिए क्योंकि उन लोगों को मेरी ऑडियो एडिटिंग करने की कैपेसिटी अच्छी लगती है। जाके देखना चाहो जीतू बीट्स पर देख सकते हो, नहीं देखना चाहो तो भाई यहाँ देख लेना। तो DaVichi Resolve जो है इसमें ऑडियो भी एडिट हो जाएगी और इसमें वीडियो भी एडिट हो जाएगी। और वीडियो में सबसे खास बात है कि इस, इस सॉफ्टवेयर में मल्टी कैम वीडियो एडिट करने की फैसिलिटी है। मल्टी कैम यानी तुमको एक एक वीडियो को अलग अलग नहीं काटना पड़ेगा, ये ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लेगा कि ये तीन कैमरों ने एक साथ एक ही चीज़ को शूट किया है, तो वहां पे तुम कट लगा लगा के आराम से बदल सकते हो, स्विच कर सकते हो कैमरों के बीच में। बहुत ही मज़ेदार एडिटिंग है DaVichi Resolve में मल्टी कैम। नहीं आती मेरे को बता देना, मैं सिखा दूंगा। मैं सब कुछ सिखा देता हूँ भाई, मैं सब कुछ सिखा देता हूँ, मैं सब कुछ सिखाना चाहता हूँ, बस तुम बोलो और जो है वीडियो को लाइक करते रहा करो टाइम टाइम पे, तो मैं सारी चीज़ें तुमको सिखा दूंगा। तो मैंने बताया तुमको जो Microphone है उनके मैं सारे के लिंक नीचे दे रहा हूँ। यूएसबी वाले बजट Microphone की लिंक दे रहा हूँ, जो एक्सएलआर के उन बजट Microphone के लिंक दे रहा हूँ, ऑडियो इंटरफेसेस के लिंक दे रहा हूँ, ठीक है। बढ़ते हुए क्रम में तुम्हारे पास बजट अच्छा है तुम Focusrite का ले लो, थोड़ा कम बजट है Behringer का ले लो, उससे भी कम बजट है ऑडियो एरे का ले लो, उससे भी कम बजट है तो और भी बहुत सारे आते हैं वो ले लो। और भाई Microphone जो है, Microphone उसमें एक Microphone आता है, देखो डायनामिक Microphone ये वाला तो है पंद्रह सौ रुपये का माइक, सॉरी ये है आठ हज़ार रुपये का Microphone. एक Microphone आता है वो आता है पंद्रह सौ रुपये का, पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का डायनामिक Microphone, वो भी बहुत सही है, लेकिन उसका बस ये जो डील डोल है वो इस तरीके का नहीं होगा, वो थोड़ा वो जो हम भजनों में माइक देखते हैं ना वो वाला सीधा वाला देखा होगा कभी तुमने नहीं तो, जो मैं तुमको दिखा रहा हूँ वीडियो डाल रहा हूँ ऊपर से, तो ये वाले माइक जो ना ये पंद्रह पंद्रह सौ रुपये मिल जाते हैं। ये भी साउंड बढ़िया रिकॉर्ड करते हैं। Microphone कभी भी बुरा साउंड रिकॉर्ड नहीं करता। एडिटिंग में उसको हम और अच्छा बना सकते हैं और एडिटिंग DaVichi Resolve से आराम से हो जाएगी। फ्री का सॉफ्टवेयर है ये, बहुत ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है, फ्री का है। तो इस तरीके से मैंने क्या क्या बताया कि माइक चाहिए होगा, माइक चाहिए होगा, ठीक है, दो माइक लोगे बहुत अच्छी बात है, बजट है तो दो माइक लो, क्योंकि दो लोग बैठेंगे दो माइक रहेंगे, बहुत अच्छा रहेगा। उसके बाद में कैमरा, कैमरे में अपना मोबाइल काम में ले सकते हो, अगर तुम्हारे पास तीन मोबाइल है तो तीन मोबाइल को इस तरीके से एक को इस तरफ मुंह करते हुए, एक को इस तरफ मुंह करते हुए और एक को बीच में सेटअप करो। तीन मोबाइल नहीं है तो एक ही मोबाइल है या फिर एक ही कैमरा है तो उससे फोर के में रिकॉर्ड करो सामने रख के, और बैठने वालों को थोड़ा ऐसे फ्रंट फेस करके बैठाओ, ऐसे आमने सामने फेस करके नहीं, थोड़ा फ्रंट फेस करके, ताकि वो इस तरीके से देख देख के बात करते रहे या फिर इस तरीके से बात करते रहे ताकि वो मोबाइल में उनका मुंह दिखता रहे। और तीन कैमरे हैं तो बहुत ज़बरदस्त बात है, फिर तो तीन D S L R afford कर सकते हो, तब तो इधर एक D S L R, एक डी एस एल आर, इसका जूम करके इसका मुंह दिखाओ, इसका जूम करके इसका मुंह दिखाओ और बीच वाले से सब कुछ दिखाओ। और उसके बाद सारी तुम्हारी रिकॉर्ड हो जाए चीज़ें, तो उसके बाद चीज़ें रिकॉर्ड होने के बाद में ऑडियो वीडियो को एडिट करने के लिए DaVichi Resolve जो मैंने यहाँ पे बताया, बहुत ही ज़बरदस्त सॉफ्टवेयर है, ये काम में लेना है। और एक खास बात ध्यान रखना, जब भी रिकॉर्ड करो podcast तो रिकॉर्ड करते टाइम पे स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में जब सब कुछ चालू हो गया, तुम्हारा कैमरा चालू हो गया, तुम्हारा ऑडियो रिकॉर्डर चालू हो गया, सब बैठ गए, तो पास में जाके हर चीज़ के तुम बराबर डिस्टेंस में रहो, वहां पे जाके दो बार ताली बजा देना। क्यों? क्योंकि एक ताली जो बजाओगे वो सब में रिकॉर्ड होगी, कैमरे की ऑडियो में भी रिकॉर्ड होगी, Microphone की ऑडियो में भी रिकॉर्ड होगी। तो जब तुम ऑडियो उस Video Editing Software में डालोगे तो तुमको सिंक करना पड़ेगा ना हर वीडियो को कि भाई तीन कैमरों से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो सब एक साथ एक ही चीज़ को एक टाइम पे दिखाए। तो ये ताली जब सब में रिकॉर्ड होगी ना तो उस ताली से ये सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिक सिंक कर देगा उन सबको, अपने आप सब एक ही साथ चलेगी, एक साथ चलेगी, ऑटोमेटिक ताली रहेगी तो उसमें उसे सॉफ्टवेयर आइडेंटिफाई कर लेता है कि हाँ ये ऑडियो मैच हो रही है तो यहाँ से हमको इसको सिंक करना है। तो ताली बजाना ना भूलना, ताली वैसे वो बजाते हैं पर तुम भी बजा सकते हो क्योंकि तुम्हारी ज़रूरत है भाई ये। तो इस तरीके से भाई DaVichi Resolve software, Audacity या फिर Obs Studio में रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और उसके अलावा FL Studio भी काम में ले सकते हो, FL Studio trial version आराम से काम में ले सकते हो, लेकिन उसमें सेव नहीं कर पाओगे फाइल, बाकी एडिटिंग सारी कर पाओगे। और उसके अलावा जो है आ, camera, microphone, XLR microphone काम में लो, बहुत अच्छी बात है। यूएसबी लो, यूएसबी ले लो। AKG Lyra मैंने बताया, वो Microphone इस तरीके का आता है जो तुमको दिखाया भी मैंने, दोनों साइड से रिकॉर्ड करता है वो। तो एक आदमी इधर बैठा है, एक इधर बैठा है, दोनों बोलेंगे तो रिकॉर्ड करेगा, लेकिन डिस्टेंस ज़्यादा मत रखना क्योंकि गूंज रिकॉर्ड होगी फिर कमरे की, और अगर डिस्टेंस ज़्यादा रखते हो तो फिर कमरा गूंजना नहीं चाहिए, ध्यान रखना पड़ेगा। तो इस तरीके से आराम से अपना podcast बना सकते हो और फिर उसको रेंडर करो, फोर के में वीडियो रिकॉर्ड करो, अगर एक ही कैमरा है तो उसे जूम कर करके काटा पेटी कर सकते हो और फिर रेंडर करते हो टेन एट्टी पी में। ये थोड़े से हो सकता है स्टार्टिंग में तुमको लगे कि भाई बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, लगे तो मुझे बताना, मैं हर एक चीज़, एक एक कंपोनेंट, एडिटिंग कैसे होगी, क्रॉपिंग कैसे होगी, कि भाई जूम कैसे करेंगे वीडियो शूट करने के बाद में, कि किसी का मुंह दिखाना, किसी का दिखाना, फिर सबको साथ दिखाना, वो कैसे होगा वो मैं बता दूंगा। रेंडरिंग कैसे होगी वो मैं बता दूंगा, ऑडियो एडिटिंग कैसे होगी वो मैं बता दूंगा। कब बताऊंगा? जब तुम लोग कमेंट में मुझसे पूछोगे और इस वीडियो को लाइक करोगे, ठीक है। तो भाई इस वीडियो में मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा तुम्हें क्या क्या चाहिए, कैसे एंगल रखोगे कैमरे का, दो, दो कैमरे यूँ रहेंगे और एक कैमरा यूँ सामने से रहेगा, और ऑडियो मस्त रिकॉर्ड होगी जब तुम्हारे पास ऐसा कोई Microphone होगा। तो ये खर्चा कर सकते हो, ये थोड़ा बहुत खर्चा होगा। लिंक सबका मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, अमेजोन पे जाकर देखो अपने हिसाब से, और जो तुम्हारे बजट में बैठे वो वाली चीज़ लेना और अपना podcast चैनल आराम से चालू करो विदाउट एनी प्रॉब्लम। ऑडियो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, फिर से बता रहा हूँ मैं। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट नॉलेजेबल वीडियो में। जय राम जी की।